हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का STUDY POWER के यूट्यूब चैनल पे। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे राज्य के नीति निर्देशक तत्व से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो हर बार एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। अगर आपने इस वीडियो का पार्ट वन नहीं देखा है तो पार्ट वन जरूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और share जरूर करें और चैनल को subscribe करना ना भूलें। आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, नीति निर्देशक तत्व किस समिति की सिफारिश के आधार पर संविधान में शामिल किया गया था? जो नीति निर्देशक तत्व है वो किस समिति की सिफारिश के आधार पर संविधान में शामिल किया गया था? तो इसका राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन ए, सप्रू समिति। याद रखना इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन ए, सप्रू समिति। चलिए चलते हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य के नीति निर्देशक तत्व एक ऐसा चेक है जो बैंक की सुविधा अनुसार अदा की जाएगी, यह कथन किसका है? एक बार फिर से सुनिएगा, राज्य के नीति निर्देशक तत्व एक ऐसा चेक है जो बैंक की सुविधा अनुसार अदा की जाएगी, यह कथन किसका है? तो इसका राइट आंसर होगा हमारा option B, K T Shah. K T Shah के द्वारा जो है यह कथन कहा गया था। चलिए चलते हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। किसके निर्देशक तत्वों को अनोखी विशेषता वाला कहा है? किसने जो है वो निर्देशक तत्वों को अनोखी विशेषता वाला कहा है? तो इसका राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन है अंबेडकर ने, डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने कहा है। चलिए चलते हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा अगला क्वेश्चन है, किसने कहा डीपीएसपी यानी directive principle of state policies का उद्देश्य एक आर्थिक प्रजातंत्र की स्थापना करना है? यह बात किसने कही थी कि डीएस, अ, डीपीएसपी का जो उद्देश्य है वो एक आर्थिक प्रजातंत्र की स्थापना करना है? तो इसका राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन सी, डॉक्टर अंबेडकर ने, डॉक्टर अंबेडकर ने कहा था। चलिए चलते हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसने राज्य की नीति के निर्देशक तत्वों को संविधान की आत्मा बताया था? निम्न में से किसने राज्य के नीति के निर्देशक तत्वों को संविधान की आत्मा बताया था? तो इसका राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन बी, ग्री-, अ, ग्रीनविल ऑस्टिन ने। किसने कहा था? ग्रीनविल ऑस्टिन ने जो है वो राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को संविधान की आत्मा कहा था। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन बी। चलिए चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। मूल अधिकार और निर्देशक तत्वों के बीच पहला विवाद किस वाद में सामने आया था? मूल अधिकार जो हैं, जो फंडामेंटल राइट्स है और जो निर्देशक तत्व है, उनके बीच जो पहला विवाद है वो किस वाद में सामने आया था? तो इसका राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन सी, चंपकम दोरई राजन वाद में। याद रखना है कौन सा वाद है वो, चंपकम दोरई राजन वाद। चलिए चलते हमारे अगले क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वाद में कहा गया कि मूल अधिकार एवं नीति निर्देशक तत्व एक दूसरे के पूरक हैं? किस वाद में कहा गया था कि मूल अधिकार एवं जो नीति निर्देशक तत्व है वो एक दूसरे के पूरक हैं? तो इसका राइट आंसर होगा हमारा option C, Minerva Mills. Minerva Mills वाद में जो है ये कहा गया था कि जो मूल अधिकार है और नीति निर्देशक तत्व हैं वो एक दूसरे के पूरक हैं।
चलिए चलते हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संशोधन द्वारा नीति निर्देशक तत्वों को मूल अधिकारों के अनुच्छेद चौदह, उन्नीस, इकतीस पर वरीयता दी गई? किस संशोधन द्वारा नीति निर्देशक तत्वों को मूल अधिकारों के अनुच्छेद चौदह, उन्नीस और इकतीस पर वरीयता दी गई थी? तो इसका राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन ए, बयालीसवें। बयालीसवें संशोधन के द्वारा जो है नीति निर्देशक तत्वों में संशोधन किया गया था। चलिए चलते हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। संविधान के कौन से अनुच्छेद में प्रावधान है कि निर्देशक तत्वों को न्यायालय नहीं ले जाया जा सकता? आप सभी को पता होगा कि जो निर्देशक तत्व हैं वो वाद योग्य नहीं है। इसका मतलब ये है कि अगर आपके निर्देशक तत्वों का आ, सरकार लागू नहीं करती है तो आप उसके लिए कोर्ट में याचिका दायर नहीं कर सकते हैं। तो ये कौन से अनुच्छेद में जो है ये प्रावधान है? तो इसका राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन बी, अनुच्छेद थर्टी सेवन में, अनुच्छेद सैंतालीस में जो है इसका प्रावधान किया गया है। चलिए चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन पे। आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, समान न्याय और निःशुल्क विविध सहायता का उल्लेख है। समान न्याय और निःशुल्क विविध सहायता का उल्लेख है वो कौन से अनुच्छेद में है? तो इसका राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन ए, अनुच्छेद उनतालीस एक में। कौन से अनुच्छेद में है? अनुच्छेद उनतालीस एक में। इसी के साथ आज की हमारी ये वीडियो खत्म होती है और आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और share जरूर करें और चैनल को subscribe करना ना भूलें। तो चलिए कल मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ।